पुरा बताना चाहते हैं कि कैसे साड़े साथी लगती है आप जानते हो कि सनी महराज रासी परिवर्दन कर रहे हैं सनी धनू में 26 जनवरी 2017 से 24 जनवरी 2020 तक रहेंगे और जब सनी महराज रासी बदलते हैं तो साड़े साथी में परिवर्दन आता है और गोचर से ही साड़े साथी का पता लगाया जाता या यहां कहें कि सनी की जो साड़े साथी वो सनी का गोचर है तो यह गोचर जो चंद्र कुंडली से देखा जाता थी आपको ध्यान रखना सारी जो बात बताई जा रही है चंद्र कुंडली से बताई जा रही है इसमें लगन कुंडली का कोई मतलब नहीं है देखिए आपके जब जन पत्रिका होती है तो इसमें चार परकार की कुंडलियां होती है लगन कुंडली नौमांद कुंडली निरण भाव चली थे चंद्र कुंडली या सोडस कुंडली भी होती है तो यह लगन कुंडली से अभी कोई वास्ता नहीं है मैं सारी की सारी बात कर रहा हूं चंडर कुंडली से आपके यहां पे चदर में कहां पे बैठा होगा उसकी में बात कर रहा हूं तो यह इसको चंडर कुंडली बोलते हैं तो जहा की ग्रह कैसे फul देते अब अधर्मी क्रपालू मिससी सन धर्व मित्र मुत्व ING Navy सतुर हो जाते हैं उच्छे क्विप कभिने तेimana ऑफ़ नहींते हैं जो नहीं की प्योचान जेंगर, जेंगर मैं अच्छे हैं दो dos kh • pros बहुत कठें काम होता है कि जो तीस में इतने सारे सिध्धान्त एक साथ apply करते हैं वो सारे सिध्धान्त का application एक साथ करके balance view में अपना prediction देना अपने आप में बहुत कठें होता है जो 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 तीस ऐसा कर पाता वो निशी दूरूप से success astrologer कहलाता है जो हिंदुस्तान में कम यहां तो साइकलोजी बताते लोग तो आप से कुछ पूछ लेंगे और आपको ही बता देंगे और आपको बेवकूब बनाते रहते हैं अच्छे एस्ट्रोजर की बहुत कमी हिंदुस्तान में क्योंकि सिद्धान्त हम लोग भूलते जा रहे हैं और जोट सी इतना माथा प कौन से प्फल देते हैं कौन सा घृ कप फल देगा यह निर्धारान के लिए जो 51े कुछ सद्धान सरूमान है जैसे फिस भाव में बैठा है उसका कौन से घृक दरस्टी है सुभा नीच है कह सोत्रू का है इसडर्मित्ररास Catal से चिभ Kerry की दसाइं करे अब यद अवस्था निश्ची दुरुप से सनी जैसे छटे भाव में बेठा है आठे भाव में बेठा है यह सदा पुरे भाव है यहां यदि सनी बैठा है तो निश्ची दुरुप से खल फल देगा आपकी कौन सी दसा दसा हो महा दसा हो प्रत्यंतर दसा हो यदि आपकी सूर की दसा महा दसा हो चंद्र की हो या सनी की मंगल कभी की यदि ऐसी इस्तिती में आपके ग्रह बैठे रहते हैं तो आपको बुरे फल देते हैं तो इसका मतलब यह है कि ग्रह कभी अच्छे फल देते हैं कभी बुरे फल देते हैं कोई मिर्धारित नहीं है कि कभी अच्छे फल देगा बुरे फल अर्थाद जन्म रासी से जब गोचर में रासी भ्रमण करते हुए पारवे में जन्म रासी का पहले और दूसरे इन तीन इस्थानों के सनी आता है तब सनी को साड़े साथी लगती साड़े साथी प्राया पीड़ा दुकादी असुफल ही मिलता है सनी एक रासी भाइवर्स च करता यह मकर अश्म रासी कि मैंने लिखा है कि चल्प प्राविश्яाय प्लत मों घ्बूटरे के नीचे स्थान में दोनों घ्यूठ ने नीचे स्थान में टांगे यहां से लिक है यहां तक अब्र समय करता है यह च्ड़ोड़ीत चाम यह जो हमारा जो सबहा हुता है मैं में बता दुम Phreanड और्ट से जो Sunny है जो तला रासी में 20 डिग्री में और मेश रासी में 20 की बीज डिग्री में आपकी कुंडली में सभाव्ण राज जी महने पांस थीड्यवर्ण। तॉछ नहीं करता के प्रत साय पांजा के पनांगे हो सकता है नहीं निज़ के फल नहीं देंगे तो इतने डिगरी में होगा तब यह उच्छ का कहले गों नीज़ का कहलाएगा ओके तो हो चकता है कि कभी-कभी आपकी कुंडली में लगन कुंडली में तो नीज़ का दिख रहे हैं लेकिन नौमांस कुंडली में जाके उच्छ का हो जाता तो भी वो नीज़ के फल नहीं देता है तो यह बहुत गहनता से कुंडली का जो अध्यान करने वाल इस्ट्रोल हो जा रही सब कीज़ों को बारी की से अध्यान रखते हैं इसके बाद ही अपना फलादेश वो देते हैं यह कुंब रासी जिसको एक्वेरेस कहते मीन मैं पाइस सब्सक्राइब सब्सक्राइब करते हैं इस तरीके से गोचर करता है जब जहां पर भी जाता तो किसी को साड़े साथी लगती है किसी की हटती है तो यह जब चनद्र रासी से वो गोचर करता है तो उसी को हम साड़े साथी कहते हैं अब में आपका बताना चाहताँ कि मेंस रासी होगी तो इस तरीके से उसकी साड़े साथी प्राणव होगी जब चंद्रमा सञी उसका मीन में आएगा two पहला डहिया जब ये दूसरा ढहिया तब लगेगा जब पेस में आएगा तीसरा ढहिया तब लगेगा जब व्रशब में आएगा इस तरीके साड़े साथी यहां डाइवर्स यह पूरा रन करके साड़े साथी इसकी खतम होगी नेक्स्ट चंडर व्रशब जिसकी रासी हो यह चंडर कुंडली है व्रशब जिसकी रासी हो जो उसका मेश में यह दि सनी महराज आएंगे तो उसका पहला ध़िया चलेगा और इस तरीके से रन करते हुए साड़े साथ उसके साल बीतेंगे यह जब किसी जातक की मितुन रासी है तो उसमें जब रशम सनी महारा जाएंगे तो उसकी तरीके से साड़ें साथी, ढाई जाई साल, ढाई साल, ढाई साल होके पूरा साड़े साथ यहां पे रन करके चलेगी कोई जाता करक का है तो इस तरीके से करक रासी जिसकी इस तरीके से चलेगी जब मिथुन में सनीमार आ जाएंगे तो मैं आपको बता दूँ कि एक से लेके साथ तक हैं पहली मेस लगन और करक लगन इनको अभी शाड़े साथी से ये प्रभावित नहीं हो रहे हैं इसको सिह में चलती है, कन्या लगन चलती है। चि целती है। सिह महारासी में काई चलती है। तुला लगन में सनी की साड़े साती खत्म हो रही है 26 जनुरी 2017 से ये सनी तुला रासी वालों के लिए खुश खबरी है ये कन्या में सनी आय था पहला ढहिया ये दूसरा ढहिया तुला में और ये तीसरा ढहिया अभी लगबक खत्म हो गया 12 जनुरी 2017 को भी साड़े साती तुला लगन मालों की साड़े साती अब खत्म हो चुकी है वरश्चिक लगन चल रही है इनका ये तीसरा ढहिया स्टार्ड होगा वरश्चिक ले कि वरे सी को पांच साल से ये अचल रही है और झैल कि 10 ah00 290 आ यहां धनु रासी में बीते गा और जैसे नहीं बीते साड़े साथी के बाकी हैं इसी तरीके से जिनकी मकर रासी है उनको अभी साड़े साथी उनके लिए अभी पहला ढहिया स्टार्ट होगा मकर रासी के लिए साड़े साथी इस बार प्रारम होई है इनका पहला ढहिया 26 जनवरी 2017 से स्टार्ट होगा फिर मकर में जाएंगे दू पंट लगनने होई हैं उनकी साध्य साती ने हुई है क्योंकि जैसे माराज मकर में आएंगे तो उनकी साथी का पहला ढधाए गहां धाय साल बात। कुम रासी को साड़साती ऐसंब होगी तो इस तरीके से मकर में कुम में और मीं में सब्चाराज कर नीडी सीजम में जातक की मिनने रासी व्ला कि था अ dealt दूसरा और मेस में जाएंगे तो तीसरा इस तरीके से मीन लगन के लिए भी ये जो है सदी की साड़ साती का कोई मतलब नहीं है, सदी से कोई प्रभावित है कुल मेला के कहा जाए तो तुला लगन खाटम हो गई है, व्रश्चिक लगन धनू लगन और मकर लगन यहीं तीन रासी खासकर सदी महाराश से अभी फ्रिडित हो रही है और साड़ साथी के प्रभाव में है वरह्त पराशर होरासास में बहुत सारे उपचार दियेंगा है भाई ओ आप यदी सरी को प्रभावीत हो रहा है तो उपचार का पालन करिए और किसी परकार के नगगीने के छकर मत रहिए ये वीडियो रोके ये मैं उन्कि लिकाई वो लिकिए इसमें से कोई एक पार्ट करिए सनिय माराज के स्तोथ है सबसे बढ़िया हुपाए कोई एक करिये में से और competition वारे कोई टेंशन लेने की जरुवरत नहीं है गर्वती माताईं ना करें कि सोरी वाल काई डरेना और इसमें सनियमाराज अच्छी ही फल देंगे कोई भी गरह किसी को बुरे फल देने के लिए नहीं बैठा है जो पारब्द है उसको तो भोगना पड़ता है विश्णुसास नाम भी अच्छा विकल्प है यह मेरा वीडियो आपको कैसा लगा यही मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल क आप सब्सक्राइब करें थाइंक यू